Assalamu alaikum dear students, hope so you will be fine. Today in this video we are going to discuss the case of the nouns. इस्मा की हालत। आज के हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे the case of the nouns, इस्मा की हालत। जब कोई इसम किसी फ़िक्रे में इस्तेमाल होता है तो वह किसी दूसरे इसम से किसी हालत या ताल्लुक़ का मज़हर होता है। इस हालत या ताल्लुक़ को हम बोलते हैं केस। केस यानी हालत से हमें पता चलता है कि कोई इसम किसी जुमले में काम करने वाले की हालत में है या इस पर काम हो रहा है या वो किसी ताल्लुक़ या मलकियत का इजहार कर रहा है या फिर इसको ख़िताब किया जा रहा है। केस यानी हालत की चार किस्में होती हैं हमारे पास, Nominative case, objective case, possessive case and the last one is vocative case. जी, तो नंबर वन पे हमारे पास है Nominative Case, फ़ाइली हालत। ये हालत हमें बताती है कि इसम काम करने वाले यानी फ़ाइल की हालत में इस्तेमाल हो रहा है। Nominative Case हमें बताता है कि जो काम करने वाला है उसको हम फ़ाइल की हालत में इस्तेमाल कर रहे हैं। काम करने वाला, काम करने वाले को हम बोलते हैं फ़ाइल। काम करने वाले को हम सब्जेक्ट फ़ाइल कहते हैं, ठीक है। अब एग्जांपल्स में हमारे पास है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम is the prophet of mercy. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर रहमत हैं। हज़रत Ali is the fourth caliph, हज़रत अली चौथे खलीफा हैं। पाकिस्तान मीन्स इस्लाम, पाकिस्तान का मतलब इस्लाम है। अब इन एग्जाम्पल्स में हमारे पास हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत अली, पाकिस्तान, ये हमारे पास क्या है? ये हमारे पास फ़ाइल है जो एक्ट कर रहे हैं एज आ Nominative Case. जी, सेकंड नंबर पे हमारे पास केस है Objective Case, मफूली हालत। ये हालत हमें बताती है कि इसम मफूली हालत में इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है। जो हमारे पास नाउन है वो एक्ट कर रहा है एज आ Objective Case. अब एग्जांपल्स में हमारे पास है we have invited Naveed to the party, हमने नवीद को पार्टी में बुलाया है। They are looking for a present, वो एक तोहफ़ा तलाश कर रहे हैं। Don't ring the bell, घंटी ना बजाओ। अब इन एग्जांपल्स में हमारे पास नवीद, अ प्रेजेंट, द बेल हमारे पास क्या है? Objective case. Naveed, present, bell, ये हमारे पास क्या है? नाउन है जो कि एक्ट कर रहे हैं एज अ Objective Case. जी, थर्ड नंबर पे हमारे पास केस है Possessive Case, अजाफी हालत। ये हालत हमें बताती है कि कोई इसम मलकियत, ताल्लुक, कब्ज़े को ज़ाहिर कर रहा है। एग्जाम्पल्स में हमारे पास है this is Nadeem bicycle, ये नदीम की बाईसाइकिल है। He went towards Mahmood shop, वो महमूद की दुकान की तरफ चला गया। Waseem's car is new, Waseem की कार नई है। अब इन एग्जाम्पल्स में हमारे पास वसीम्स, महमूद्स, नदीम्स, ये हमारे पास क्या है, Possessive Case है, जो बाईसाइकिल, दुकान और कार से इसके रिलेशन को शो कर रही हैं। Possessive Case बेसिकली हमें बताता ही ये है कि कोई इसम जो है वो मलकियत, ताल्लुक या फिर कब्ज़े को ज़ाहिर करता है। अब नदीम जो है वो अपनी बाईसाइकिल को शो कर रहा है, महमूद वो शॉप को शो कर रहा है और वसीम जो है वो अपनी कार को शो कर रहा है, कार की मलकियत को शो कर रहा है, ठीक है। हम किसी भी इसम के साथ अपॉस्ट्रॉफी का इस्तेमाल कर सकते हैं। बेजान इसम के साथ अपॉस्ट्रॉफी की बजाय ऑफ का इस्तेमाल किया जाता है। अब ये हमारे पास इसके कुछ पॉइंट्स हैं। नंबर वन पे हमारे पास है वाहिद के साथ कोमा के बाद हमने एस लगाना है। अब एग्जाम्पल्स में हमारे पास है a boy's bag, a girl's pencil. A boy's bag एक लड़के का बस्ता, आ गर्ल्स पेंसिल एक लड़की की पेंसिल, ठीक है। इन एग्जाम्पल्स में हमने क्या किया, हमने कोमा के बाद एस लगाया। एक खिलाड़ी का लिबास, a player's costume. Point number two में हमने क्या करना है, जमा के साथ एस के बाद कोमा लगाते हैं। बॉयज़ बैग्स लड़कों के बस्ते, गर्ल्स पेंसिल्स लड़कियों की पेंसिलें, खिलाड़ियों के लिबास प्लेयर्स कॉस्ट्यूम्स। वाहिद में हमने क्या करना है, कोमे के बाद एस लगाना है और जमा में हमने क्या करना है, एस के बाद कोमा लगाना है। ये थी हमारे पास कुछ एग्जाम्पल्स। अब नेक्स्ट केस हमारे पास है पॉइंट नंबर थ्री भी हमारे पास है, इन बेजान अशिया के साथ भी एस लगता है जिनका जिक्र जानदार अशिया की तरह किया जाता है और जो ज़माना, फासला या वक्त को ज़ाहिर करे। अब एग्जाम्पल्स में हमारे पास है हाथ भर के फासले पर, एट एन आर्म्स लेंथ, एक साल का नतीजा, आ ईयर्स रिजल्ट, एक दिन की तरक्की, आ डेज प्रोग्रेस, फ़र्ज़ का मुतालबा, ड्यूटीज़ डिमांड, टन का वज़न, आ टन्स वेट, मन का वज़न, खुदा की मर्ज़ी, ख़वातीन का अंदाज़, मौत के पंजे, ये सारे हमारे पास क्या है examples. Last and fourth number पे जो हमारे पास केस है वो है Vocative Case, खताबिया हालत। ये हालत ज़ाहिर करती है कि इसम से खताबिया अंदाज़ में बात की जा रही है, ठीक है। अब एग्जांपल्स में हमारे पास है children pay attention to studies, बच्चों पढ़ाई की तरफ तवज्जो दो। मुस्लिम्स यूनाइटी एंड सर्व, मुसलमानों मुत्तहिद होकर खिदमत करो। कीप क्वाइट वलीद, वलीद खामोश रहो। ये हमारे पास था Vocative Case. अब इन एग्जाम्पल्स में हमारे पास चिल्ड्रन, मुस्लिम्स, वलीद, इनसे जो है ये हमारे पास क्या नाउन है जिनसे बात की जा रही है खिताबिया अंदाज में, इनको हम बोलते हैं Vocative Case. होप सो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। हमने आज की इस वीडियो में डिस्कस किया था Case Of Nouns, जिसमें हमने नाउन के केस पढ़े, जिसमें हमने Nominative Case, Objective Case, Possessive Case और Vocative Case के बारे में पढ़ा। थैंक्स।